नमस्कार, मैं निशा, आप देख रहे हैं big news. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। banka जिले के Chandan पुलिस को रविवार सुबह देवघर से katoriya की ओर जा रही एक कार से गुप्त स्थानों पर छिपाकर रखा गया सतहत्तर बोतल शराब के साथ तीन तस्कर को पकड़ने में सफलता मिली है। साथ ही कार को भी जब्त कर लिया गया है। थानाध्यक्ष रविशंकर कुमार ने बताया कि सहायक अवर निरीक्षक मुखराम सिंह सुबह की गश्ती में थे। देवघर की ओर से katoriya जा रही एक कार को संदेह होने पर रोकने का इशारा किया, लेकिन कार चालक कार लेकर भाग निकला। लेकिन पुलिस ने उस कार का पीछा कर बेहंगा पुलिस के पास रोककर उसकी जांच करने पर कार में बने तहखाने में रखा विभिन्न तरह का शराब सतहत्तर बोतल, जिसमें कुल अड़तीस लीटर दो सौ पचास लीटर बरामद किया गया है। साथ ही कार में चालक सहित तीन युवक को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें तीनों भागलपुर निवासी नंदलाल यादव, माइकल डिसूजा, टिंकू यादव को पूछताछ के बाद banka जेल भेज दिया गया। गिरफ्तार युवक ने बताया कि शराब देवघर से लेकर भागलपुर जा रहा था। banka जिले के टाउन थाना क्षेत्र के banka ढाका मोड़ मुख्य मार्ग पर एक अनियंत्रित ट्रैक्टर ने साइकिल सवार युवक को रौंद दिया, जिसमें युवक के मौके पर ही मौत हो गई। युवक की पहचान खड़हारा गांव निवासी स्वर्गीय आनंद ठाकुर के पुत्र रंगीला नंद के रूप में हुई है। युवक पीएचईडी विभाग के कॉन्ट्रैक्टर एवियन कंपनी के कार्यालय में काम करता था। रोज की तरह अपने घर खड़हारा से banka स्थित कार्यालय अपने साइकिल से निकला था, जहां ढाका मोड़ के पूर्व विधायक संजय यादव के आवास के समीप अनियंत्रित ट्रैक्टर ने टक्कर मार दी। सस्पेंड एवियन कार्यालय से काम पर आने के लिए लगातार फोन आ रहा था, इसलिए वह जल्दी अपने घर से साइकिल पर सवार होकर निकल गया। सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस ने स्थानीय लोगों की मदद से उसे banka सदर अस्पताल लाया, जहां चिकित्सक ने युवक को मृत घोषित कर दिया। हालांकि चालक ट्रैक्टर लेकर मौके से फरार हो गया। पास के पेट्रोल पंप और पूर्व विधायक के आवास पर सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, उसे खंगाला जाए तो चालक की पहचान हो सकती है। चालक ट्रैक्टर लेकर फरार होने में सफल रहा है। ट्रैक्टर चालक की गिरफ्तारी के लिए स्थानीय लोगों से भी पूछताछ की जा रही है। साथ ही पूर्व विधायक संजय यादव के आवास और पास में पेट्रोल पंप पर लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज को खंगाला जाएगा। banka थाना प्रभारी ने बताया कि जल्द ही चालक को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
हुआ घटना?
खड़ारा अपने निवास स्थान से banka एवियन कंपनी में काम करता था क्लर्क के रूप में, और वो अपने ऑफिस ड्यूटी आ रहे थे। ढाका मोड़ साइकिल से आ रहे थे और ढाका मोड़ विधायक जी के banka रोड में एक ट्रैक्टर धक्का मार दिया और ट्रैक्टर फरार हो गए।
किस चीज़ से आ रहा था?
हाँ, कुछ व्यक्ति ने घर से फ़ोन आया, छोटा भाई लोग आए, उनको लेकर के ऑटो से banka हॉस्पिटल आए। हॉस्पिटल में मृत घोषित कर दिए। अभी तक न कोई हमारे प्रशासन जो है, दो चार पुलिस कर्मचारी आए हैं हॉस्पिटल में, एसपी डीएसपी कोई सहारा वगैरह।
मृतक का क्या नाम है?
मृतक का नाम रंगीलानंद है।
अच्छा, ये रोजाना ड्यूटी आता था?
जी, रोजाना ड्यूटी आता था और आज भी प्रेशर था ड्यूटी का, इसलिए वो ड्यूटी अपने साइकिल से आ रहे थे अपने निवास स्थान से banka.
उसी उसी में मौत हो गई है।
अचानक उसी में मौत हो गई।
राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा माह के तहत सोमवार को panjwara थाना के सामने panjwara गोड्डा मुख्य मार्ग पर धनबाद से आई हुई Birsa Munda scout and guide की टीम ने सड़क सुरक्षा को लेकर सड़क पर चलने वाले वाहनों और राहगीरों को जागरूक किया। इस मौके पर बिरसा मुंडा टीम के सदस्यों ने नुक्कड़ नाटक के जरिए panjwara गोड्डा मुख्य मार्ग पर सड़क सुरक्षा के महत्व को बताते हुए लोगों को वाहन चलाते समय दो पहिया वाहनों में हेलमेट एवं चार पहिया वाहनों में सेल्फ वेट बांधने और यातायात के नियम का पालन करने और शराब पीकर वाहन नहीं चलाने का संदेश दिया। इस मौके पर टीम के सचिव पप्पू पंडित, कलाकार शैलेश रंजन, टीनू कुमार ठाकुर, आनंद कुमार, गोपाल कुमार, अमित पाठक, राहुल यादव ने नुक्कड़ नाटक के जरिए लोगों को सड़क सुरक्षा को लेकर लोगों को जागरूक किया। मौके पर panjwara थाना के एसआई संतोष पाठक मौजूद रहे। katoriya थाना क्षेत्र के भोरसाल भेलवा पंचायत अंतर्गत बेहराबांक गांव में बम विस्फोट होने से एक युवक गंभीर रूप से जख्मी हो गया। जख्मी पवन यादव पिता सरजू यादव ग्राम तेतरिया थाना katoriya को पुलिस टीम ने घटनास्थल से उठाकर रेफर अस्पताल पहुंचाया, जहां प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी वित्त डॉक्टर दीपक भगत ने उसका प्राथमिक उपचार कर बेहतर इलाज के लिए उसे भागलपुर रेफर कर दिया। यह घटना अपराध की योजना बनाने के दौरान हुई या किसी असामाजिक तत्वों द्वारा बम से हमला करने के कारण पुलिस सभी बिंदुओं पर तफ्तीश कर रही है। भागलपुर से फॉरेंसिक टीम भी घटनास्थल पर पहुंचेगी और साक्ष्य इकट्ठा पर वैज्ञानिक अनुसंधान किया जाएगा ताकि सच्चाई उजागर हो सके। घटना की सूचना के बाद प्रशिक्षु डीएसपी सह katoriya के प्रभारी थानाध्यक्ष मनीष आनंद, अवर निरीक्षक रंजीत कुमार रंजीत, महेश कुमार झा और सहायक निरीक्षक विपिन प्रसाद यादव दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और मामले की छानबीन शुरू की। विस्फोट में जख्मी पवन यादव का कहना है कि शाम में उसे गांव के ही अरुण यादव बुलाकर बहराबांग गांव ले गया था, जहां उसने मुर्गा खाने को कहा। इनकार करने पर पीछे से बम फेंकने की बात कह रहा था। दूसरी ओर ग्रामीण सूत्र बताते हैं कि बहराबांग गांव में किसी आपराधिक घटना को अंजाम देने की नीयत से वह बम के साथ यहां पहुंचा था, लेकिन चूक हो जाने के कारण बम विस्फोट हो गया, जिसमें वह गंभीर रूप से घायल हो गया। katoriya पुलिस सभी बिंदुओं पर जांच कर रही है। amarpur के डुमरावा में चल रहे चैलेंज कप क्रिकेट टूर्नामेंट के फाइनल मुकाबले में रविवार को Chandan की टीम ने गंगापुर गड़ेल को छह विकेट से हराकर शील्ड पर कब्जा जमा लिया। गंगापुर गड़ेल ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया तथा सात विकेट के नुकसान पर एक सौ पैंसठ रनों का स्कोर खड़ा किया। टीम की ओर से सौरभ ने सैंतीस, इमरान ने 25 एवं सोनी ने 20 रनों का योगदान दिया। जवाब में खेलने उतरी Chandan की टीम ने मनीष कुमार के शानदार 78 रन एवं बैजू के चौवन रन की मदद से 14.2 ओवर में ही जीत के लिए आवश्यक रन बनाकर शील्ड पर कब्जा जमा लिया।
विजेता टीम को डॉक्टर सोमेन चटर्जी ने तथा उप विजेता टीम को थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय ने सील दिया। Man of the match series का पुरस्कार प्रभाकर कुमार को डॉक्टर अभय प्रकाश चौधरी ने trophy the. Man of the match का पुरस्कार मनीष कुमार, बेस्ट बॉलर गंगापुर गड़ेल के सौरभ कुमार को दिया गया। मैच में अंपायरिंग अजय शर्मा एवं संजीव कुमार ने की, जबकि मानिक कुमार मिश्रा, संजय बंजारा, शंकर सुमन एवं अनिकेत सिंह ने कमेंट्री की। इस मौके पर बैंक ऑफ बड़ौदा के शाखा प्रबंधक निरंजन कुमार भगत, वार्ड पार्षद कुंदन कुमार, सौमित्र चटर्जी, रविंद्र राय, बजरंगी रजक, अर्जुन चक्रवर्ती, पंकज दास, राजेश कुमार शाह, नरेश मोहन शाह समेत बड़ी संख्या में लोग उपस्थित थे। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।